नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं गुलाब की पंक्खडियों के फायदों के बारे में बात करेंगे दोस्तों गुलाब की पंखडियों के फायदयों नुकसान कई होते हैं गुलाब को अंग्रेजी में रोज कहते हैं गुलाब की तासीर बेहद ठंडी मानी जाती है जिसके कारण गर्मियों के मोसम में इसका अधिक उप्योग किया जाता है दुनिया भर में गुलाब के फूल को उसकी खोपसूर्ती के लिए जाना जाता है गुलाब के फूल की पंकडियों में कई परकार के ओसधिये गुण पाए जाते हैं जिससे कई परकार की बिमारियों के खत्रों से बचा जा सकता है गुलाब की पंकुडियों स्वास्ते के लिए बेहत गुणकारी माने चाते हैं दोस्तो आईए जानते हैं अन्य बहसाओं में गुलाब के नाम के बारे में दोस्तो गुलाब को संस्कृत में तेओ तरुनी, करनीका, तरुनी और महकुमारी कन्नड में गुलाबी, बंगाली में गोलाम, पंजाबी में गुले सुरक एवं मल्यालम में पनी निर्पुस्पम कहते हैं दोस्तो आईए जान लेते हैं गुलाब की पंकुडियों के फायदों के बारे में दोस्तो गुलाब की पंकडियों का सेवन करने से हड्डियों को मजबूत ही मिलती हैं बढ़ती उम्र के कारण हड्डिया कमजोर हो जाती हैं जिससे कमर दर्द एवं जोडों में दर्द की समस्या उत्पन हो जाती हैं गुलाब की पंकडियों में एंटी ओक्सिडेंट के साथ साथ विटामिन सी की मात्रा भी पाई जाती हैं जिससे हड्डियों एवं दातों का स्वास्ते बैतर रहता हैं रोजाना नियमित रोप से गुलाब की पंकडियों से निर्मित कुलकंद का सेवन करने से हड्डिया मजबूत होती हैं गुलाब की पंकडियों के उपयोग से संकर संकर्मन के खत्रों से बच्चा जा सकता है गुलाब की पंकडियों में पाए जाने वाले ओस्तिय गुन सरीर में संकर्मन को फैलने से रोकने का कारिय करते हैं एक सोध के अनुसार गुलाब की पंकडियों का इस्तमाल करने से संकर्मन को खतम करने में मदद मिलती हैं गुलाब की पंखडियों में फाइबर की परियापत मात्रा पाई जाती हैं जिससे पाचन किरिया दुरुस रहती हैं गुलाब की पंखडियों का नियमि सेवन करने से कबज अपच एवं पेट में गैस की समस्थ से चुटकारा पाया जा सकता हैं गुलाब की पंखडियों के उपयोग स उरी नरी ट्रेकट इंफेक्शन के खत्रे से बचाओ करने में बहुत मदथ मिती है शरीर में फंगस, वायरस एवं बैक्टीरिया के कारण उरी नरी ट्रेकट इंफेक्शन युटी आई की समझ्या हो सकती है UTI, मूत्र, मार्ग, किड़नी, बलेडर एवं गर्बेस हैं कहीं भी हो सकता है गुलाब की पंखडियों में एंटी बैक्टिरियल गुण पाए जाते हैं जिससे UTI के खत्रे को रोका जा सकता है गुलाब की पंखडियों के इस्तमाल से अवसाद एवं तनाव की समस्य से राहत मिलती हैं गुलाब की पंखडियों में एंटी दी प्रेसेंट गुण पाए जाते हैं जिससे व्यक्ति की सोचने समंझने की चमता बेहद सकारत्मक रोप से परभावित होती हैं गुलाब की पंखडियों के इस्तमाल से अवसाद की इस्तिती से बाहर निकलने में बहुत मदद मिलती हैं जिससे अवसाद एवं तनाव की समस्याद खतम होती हैं गुलाब की पंखडियों के इस्तमाल से महिलाओ को मासिक धरम के दोरान होने वाली समस्याओं से रहत मिलती है गुलाब की पंखडियों के सेवन से मासिक धरम की परकिरिया समन्ने रहती हैं जिससे महावारी की एनियमिता होने की संभावना नहीं रहती इसके अलावा गुलाब की पंखडिया मासिक धरम के दोरान होने वाले धर्द को कम करने के लिए भी बेहद परभाव साली माना जाता है गुलाब की पंखडियों के उप्योग से मोहासो की समस्य से चुटकारा मिलता है गुलाब की पंखडियों में पाए जाने वाले विटामिन में एंटी इंफ्लैमेटरी गुण मोजूद होते हैं जिससे मोहासो डार्क सरकल्स एवं दाग धबो की समस्य को ठीक करने में बहुत मदद मिलती है गुलाब की पंखडियों का इस्तमाल करने से ताउचा संबंदी विकारों से चुटकारा मिलता है गुलाब की पंखडियों का प्राकर्तिक मोश्चिराजर की रूप में उप्यो किया जा सकता है गुलाब की पंखडियों में ताउचा को मुलायम एवं चमकता रखने वाले गुण पाए जाते हैं जिससे ताउचा की जाईया की समस्या से चुटकारा मिलता है इसके अलावा गुलाब की पंखडियों में विटामिन ए की मात्रा भी पाई जाती है जिससे डेड़ इसकीन को हटाया जा सकता है गुलाब की पंखडियों के इस्तमाल से होट कोमल वै गुलाबी रहते हैं गुलाब की पंखडियों को पीश कर गिलिसरीन में मिला कर कुछ समय बाद इस मिसरन को अपने होटों पर लगाने से होट मुलायम रहते हैं दोस्तो आईए जानते हैं गुलाब की पंखडियों में पायजाने वाले पूशक तत्तु के बारे में दोस्तो गुलाब की पंखडियों में कार्बो हाइडरेट, फाइबर, कैलोरी, केलसियम, सुगर, आयरन, विटामिन सी, सोडियम, विटामिन ए आदी जैसे पोशक तत्तु पाए जाते हैं दोस्तो आईए जानते हैं गुलाब की पंखडियों के सेवन के तरीके के बारे में दोस्तो गुलाब की पंखडियों का गुलकंद बना कर पानी में भिगो कर गुलाब की पंखडियों को लांग चीनी एवं गुलाब जल के साथ पीस कर गुलाब की पंकडियों को सुखा कर पावडर की रूप में एवं ताजा गुलाब की पंकडियों को खाना बनाने में इस्तमाल किया जा सकता है दोस्तो आईए जानते हैं गुलाब की पंकडियों के नुकसान के बारे में दोस्तो गुलाब की पंक्डियों का अधिक सेवन करने से उच्ची रक्तिचाप की समस्या उत्पन हो सकती हैं। गुलाब की पंक्डियों में सोडियम की भरपूर मात्रा पाई जाती हैं। जिसकी अधिक मात्रा से सरीर में रक्तिचाप के इस्तर में व्रद्धी हो सकती गुलाब की पंक्डियों का अत्यदिक सेवन करने से सिर्दर्द एवं मतली जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। जैता है गुलाब की पंकडियों का अत्यदिक सेवन करने से दस्त की समस्या उत्पन हो सकती है ये एलर्जी की समस्या वाले वैक्तियों को गुलाब की पंक्रियों के इस्तमाल से पहले डोक्तर की सला आवस्य 엘ले लेनी चाहीे दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें